Hello friends, welcome back to YouTube channel. आज के दिन हम बात करने वाले हैं motherson sumi सिस्टम्स लिमिटेड के बारे में। तो motherson sumi सिस्टम्स लिमिटेड के बारे में बात करेंगे, जिसका पूरा नाम चेंज के समरवर्धन मदरसन इंटरनेशनल रख चुका है। तो बात करेंगे इसके रिलेटेड, इसकी इंफॉर्मेशन देखने वाले एनलेस देखने वाले हैं तो सभी आज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो वीडियो जरूर देखें। साथ ही में स्टॉक मार्केट बेसिक के बारे में बात करेंगे तो मदरसन स्टॉक की बात करें तो इसकी शेयर प्राइस आपको अपनी स्क्रीन के सामने देखने को मिल रही होगी। फाइल्स प्रोग्राम चलते हैं तो Motherson Sumi systems limited Indian manufacturers global supplier है। ऑटोमोटिव कंपोनेंट के बाद तो 1986 में स्टैब्लिश हुई थी। मदरसन ग्रुप के अंदर आती है ये कंपनी, जिसके अंदर जॉइंट वेंचर है संवर्धन मदरसन इंटरनेशनल लिमिटेड के साथ और Sumitomo wiring system of Japan के साथ। बात करो हेडक्वार्टर नोएडा में 1986 में फाउंड हुई, 40 से पचास हजार एम्प्लॉयज के अंदर काम करते हैं। और बात करें उसके क्वार्टर रिजल्ट के बारे में तो इस साल का थोड़ा नॉर्मल देखने को मिला। इस क्वार्टर का मार्च थोड़ा नॉर्मल था, दिसंबर थोड़ा नॉर्मल था, सितंबर यहाँ पे कंपनी देखा जाए तो धीरे धीरे कम क्वार्टर प्रोड्यूस कर दी है। जैसे रिस्क ज़्यादा हो जाता है स्टॉक्स में इन्वेस्ट करने का, तो मैंने बता दिया थोड़ा सा रिस्क है इधर, या लॉन्ग टर्म में जरूर कंपनी थोड़ी सी स्टेबल दिखती है, लेकिन शॉर्ट टर्म में थोड़ा सा रिस्की है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं कुछ आपको स्टॉक मार्केट के रिलेटेड बताऊंगा कि स्टॉक मार्केट रिलेटेड अगर आप पहले इन्वेस्ट है तो आपको क्या करना चाहिए, कैसे आपके पोर्टफोलियो एडवांटेज में रहती है, क्या बिगनर्स टैक्स रहने वाले और जो मेरी फेवरेट कंपनीज है अलग अलग सेक्टर की, उन सभी के ऊपर भी बात करते हैं। तो पहले अगर मैं बात कर लो, अगर आपको स्टॉक मार्केट के अंदर आना है तो आपको पहले डीमेट अकाउंट पे ट्रेनिंग अकाउंट और वो भी ऑनलाइन ब्रोकर के साथ खुलवाना पड़ेगा आपको, और वो भी आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक होगा और बात कर ली जाएगी। क्या एक एडवांटेज स्टॉक्स जो ले सकते हैं हम, जिससे आपकी जो स्टॉक है उसमें कम से कम लॉस हो, तो एक राइट इन्वेस्टमेंट आपको बाई करना चाहिए और इंडिविजुअल स्टॉक की जगह ज़्यादातर स्टॉक्स पे जा सकते हैं और अपनी जो पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाइड करना चाहिए। आपको एक अलग अलग कैटेगरी के स्टॉक लेना चाहिए। आपको प्रिपेयर होना चाहिए कि आपके पास लॉस हो सकता है ये होने वाले टाइम में, और आपको लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो ज़्यादातर स्टॉक करनी चाहिए, शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग को अवॉइड करना चाहिए। अब बात करूंगा मेरी कुछ फेवरेट सेक्टर की कंपनी, उनके बारे में भी अगर हम ओवरऑल देख ले तो बात कर लीजिए। मेरे ओवरऑल फैक्ट्री कंपनी जैसे मैं फाइनेंस सेक्टर में बजाज फाइनेंस सर्विस लिमिटेड को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता हूं। IT sector से बात करूं तो को फ्रिज और इन्फोसिस लिमिटेड को देता हूं, और फूड सर्विस या एफएमजी सर्विस से मैं जो ब्लैंड फूड को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता हूं लॉन्ग टर्म सेक्टर के हिसाब से। तो ये कुछ मेरी एडवांटेज थी, स्टॉक मार्केट की टिप्स थी या कुछ भी मान सकते हैं। बाकी अगर आप सभी जानते हैं इन्वेस्टमेंट चार टाइप की होती है, shares, property, cash, fix interest और बाकी इन्वेस्टमेंट, जिससे मैंने आपको सक्सेसफुली बता चुका हूँ। ये मेरी कोई सक्सेस टिप्स हैं जिन्होंने मैंने भी उनको फॉलो करके एक अच्छा खासा बिजनेस से अब इंटरमीडिएट तक जा सकता हूं। तो वीडियो में यहां तक की रखता हूं और आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकॉन।